पढ़ने चल रहे हैं वैद्युत फ्लक्स तथा गौस की प्रमेय। जैसा कि हम लोगों ने पहला चैप्टर बहुत अच्छे से पढ़ा था, हेडिंग बाय हेडिंग सारे टॉपिक को बहुत अच्छे से कंप्लीट किया था। आज हम लोग दूसरा चैप्टर पढ़ने चल रहे हैं वैद्युत फ्लक्स तथा गौस की प्रमेय, और ये हमारे एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। ठीक है, तो वैद्युत फ्लक्स तथा गौस की प्रमेय, वैद्युत फ्लक्स तथा गौस की प्रमेय। बोलने के क्रम में अगर ध्यान दिया जाए तो हम लोग कई बार गाउस बोलते हैं, कई बार जो इसमें गॉस बोलते हैं, तमाम तरीके के नामों से इसको जानते हैं विद्यार्थियों। लेकिन एक्चुअल में देखा जाए तो ये गॉस होती है। किताबों में गाउस लिखा मिलेगा, गौस लिखा मिलेगा। तो आपके जो इंटरमीडिएट के सिलेबस है उसमें कई बार तो हम देख रहे हैं कि गाउस ही लिखा मिल रहा है, ठीक है, या गौस में लिखा मिल रहा है। तो हम लोग जो है तो गौस ही कहेंगे, ठीक है, क्योंकि जो चलन में हो वही प्रयोग करना चाहिए। तो विद्यार्थियों हम वही प्रयोग करेंगे जो आपके सिलेबस में रहेगा। उम्मीद है कि अब आपको मज़ा आ रहा होगा पढ़ाई में। सारे हमारे जो भी साथी हैं, विद्यार्थी हैं, सबको पढ़ने में बहुत अच्छा लग रहा होगा। चलिए ठीक है, देखते हैं इसमें पहली हेडिंग। आज भौतिक विज्ञान इंटरमीडिएट सेकेंड ईयर की जो है तो दूसरा अध्याय शुरू करने चल रहे हैं। ठीक है, कौन सा अध्याय है ये? दूसरा अध्याय है, और इसमें पहली टॉपिक पढ़ने चल रहे हैं क्षेत्रफल वेक्टर। विद्यार्थियों अगर बात किया जाए तो जैसे हम लोग हमेशा से पढ़ने च, पढ़ते चले आए हैं कि क्षेत्रफल क्या होता है, वो एक अदिश राशि होती है, हमेशा से यही पढ़ते चले आए हैं। लेकिन यहाँ पर कुछ नया है भाई, हाई स्कूल तक जो पढ़ते चले आए हैं उससे कुछ नई बातें हैं यहाँ पर। यहाँ पर नई बातें क्या हैं विद्यार्थियों, वहीं पे चर्चा करना चाहते हैं। थोड़ा ध्यानपूर्वक हमारी बात को सुनें। हम बताना ये चाहते हैं आपको कि इंटरमीडिएट में जो क्षेत्रफल वेक्टर है, यहाँ से आपको क्लियर होना चाहिए कि क्षेत्रफल वेक्टर, वेक्टर मतलब होता है सदिश, यानी क्षेत्रफल सदिश राशि है। यहाँ इस अध्याय विशेष में ही बताने का प्रयास किया गया है। वैसे तो हम जनरली जानते हैं, सामान्यतः जानते हैं कि क्षेत्रफल क्या है, एक अदिश राशि होता है, लेकिन यहाँ पर क्या है, क्षेत्रफल को वेक्टर के फॉर्म में बताया जा रहा है। क्षेत्रफल को वेक्टर के फॉर्म में क्यों बताया जा रहा है? बताया जा रहा है कि किसी समतलीय क्षेत्रफल, ठीक है, किसी समतलीय क्षेत्रफल में परिमाण के साथ साथ दिशा भी होती है, यानी मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों उसमें इंक्लूड होते हैं। ठीक है, क्षेत्रफल का मतलब ये है कि जैसे आप इसे लेट कर लें, तो ये क्या है, इसका क्षेत्रफल हो जाएगा विद्यार्थियों, क्या है ये इसका क्षेत्रफल है कैपिटल ए, और इसमें क्या है, डायरेक्शन भी होगी ऐसे ऊपर की तरफ, ठीक है, लंबवत। और इसको क्षेत्रफल को हम दिखाते हैं यहाँ पर, जिसकी डायरेक्शन है वो एन कैप से दिखाएंगे। कैसे दिखाएंगे, एन कैप से। आप लोग इलेवेंथ में पढ़े होंगे एकांक वेक्टर, एकांक वेक्टर का मान सदैव एक होता है और इसको I cap, J cap, A cap, J cap, N cap आदि से प्रदर्शित किया जाता है। तो विद्यार्थियों यहाँ पर भी वही बातें हैं। यहाँ पर देखिए, अब इसमें क्षेत्रफल में क्या है, परिमाण तो है ही, परिमाण के साथ साथ क्या है इसमें डायरेक्शन भी निहित है। अगर ऐसा है तो ये क्या हो जाएगा कि ये एक सदिश राशि है, यानी यहाँ पर ये समतल कैसा है, ये समतल क्या है, एक सदिश राशि है। विद्यार्थियों यहाँ जो क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल की अगर दिशा की बात की जाए तो दिशा जो है बाहर की ओर खींचे गए अभिलंब की दिशा दिशा में है। ये देखिए, ये जो आप समतल देख रहे हैं, समतल के दिशा के संदर्भ में अगर बात किया जाए तो दिशा किधर होगी, जिधर लंब खींचा जाएगा, ठीक है, अभिलंबवत ऊपर की ओर इसकी दिशा होगी। विद्यार्थियों किसकी दिशा, तो क्षेत्रफल की दिशा, ठीक है। तो आपको पता चल गया क्षेत्रफल कैपिटल ए को इस पर बाहर की ओर खींचे गए अभिलंब के अनुदिश एक वेक्टर ए वेक्टर से क्या करते हैं, यहाँ पर निरूपित करते हैं, ठीक है। अब चाहें आप यहाँ दिखा सकते हैं ऐसे कि ए वेक्टर इक्वल आप क्या करेंगे, ये एन एन कैप है, ठीक है, और ये क्या है, ए है, तो यहाँ से आप क्या करेंगे, ऐसे लिख लेंगे एन, ये ऐसे ये एन हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। इस तरीके से आप दिखा सकते हैं इसको, ठीक है। विद्यार्थियों हम बताना क्या चाहते हैं, हम यहाँ बताना ये चाहते हैं आपको कि इसमें देखिए कि क्षेत्रफल तो है और इस समतलीय क्षेत्रफल में परिमाण भी है, परिमाण के साथ साथ क्या है इसमें दिशा भी है, और इस क्षेत्रफल की दिशा किधर है, अभिलंबवत ऊपर की ओर, जिधर लंब खींचा गया है उसी तरफ इसकी डायरेक्शन होती है। तो इस तरीके से क्षेत्रफल वेक्टर के लिए हम क्या दिखाएंगे, क्षेत्रफल वेक्टर के लिए हमारे पास एक जो व्यंजक प्राप्त होगा वो एक ए वेक्टर बराबर एन कैप और ये ए, ऐसे ये प्राप्त हुआ। तो यही इसका फार्मूला होता है क्षेत्रफल वेक्टर का विद्यार्थियों। यहाँ यहाँ पर एन कैप क्या है, एन कैप बाहर की ओर खींचे गए लंब के अनुदिश एक एकांक वेक्टर होता है, और ए वेक्टर क्या है, तो ए वेक्टर क्षेत्रफल वेक्टर कहलाता है। क्या कहलाता है, क्षेत्रफल वेक्टर कहलाता है। तो ये क्षेत्रफल वेक्टर को दिखाएगा। तो इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी। तो इतना ही केवल इसमें जानना रहता है क्षेत्रफल वेक्टर में। इसके बाद चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं घन कोण क्या होता है। घन कोण भी समझना हमारे लिए ज़रूरी है। सॉलिड एंगल, घन कोण, दूसरी हेडिंग क्या है, तो घन कोण देख लेते हैं, ठीक है।
Solid angle. Solid angle क्या होता है विद्यार्थियों? आप लोग हमेशा से पढ़ते चले आए हैं कोण के बारे में, कोण तो खूब पढ़े हैं। चलिए थोड़ा सा आपसे चर्चा कर लेते हैं कि कोण क्या होता है। पहले तो जानते हैं कोण क्या होता है। जब तक हम लोग कोण नहीं जानेंगे तब तक घन कोण नहीं जानेंगे। तो आप लोगों को पता होना चाहिए समतलीय कोण के बारे में। विद्यार्थियों, किसी वृत्त की चाप वृत्त के केंद्र पर एक कोण अंतरित करती है। किसी वृत्त की चाप क्या करती है? तो वृत्त के केंद्र पर कोण अंतरित करती है, और जो कोण अंतरित करती है वही समतलीय कोण कहलाता है। क्या कहलाता है? समतलीय कोण कहलाता है। इस प्रकार विद्यार्थियों आपको ये बात समझ में आई है। इसमें क्या समझना है कि वृत्त की चाप, वृत्त की चाप क्या करती है? तो वृत्त की चाप वृत्त के केंद्र पर कोण अंतरित करती है। कहाँ कोण अंतरित करती है? केंद्र पर कोण अंतरित करती है, और इसी को क्या कहा जाता है? प्लेन एंगल या फिर समतलीय कोण कहा जाता है। विद्यार्थियों इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी। ठीक इसी तरीके से हम लोग इसमें भी बात करते हैं। जब पढ़ते हैं क्या कहते हैं घन कोण के बारे में, तो देख लीजिए घन कोण क्या होता है। जैसे मान लीजिए ये कोई एक सर्कल है, ठीक है, और इस सर्कल में एक कहीं ना कहीं केंद्र होगा, जाहिर सी बात है, आप भी जानते हैं इस चीज़ को। और यहाँ पर एक छोटा सा एरिया ले ले रहे हैं क्षेत्रफल, तो ये क्या करेगा, केंद्र पर कोण अंतरित करेगा। चलिए हम मान लेते हैं कि ऐसे कोई ऐसे अंतरित कर लिया ये। उम्मीद है ये बात भी आपको क्या हो रही है, क्लियर हो रही है, ठीक है। और यहाँ पर ये जो क्षेत्रफल है इसे हम डी ए लेट कर सकते हैं, ठीक है। कोण कितना अंतरित कर रहा है इसके संदर्भ में हमें बात करनी है। विद्यार्थियों यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो कोण बन रहा है इसी को हम कहते हैं डी ओमेगा। मान लेते हैं कि ये कोण डी ओमेगा हो जाता है, और यहाँ हमने कहा ये ओ है, क्या है ये ओ है। और यहाँ से यहाँ तक कि जो डिस्टेंस है उसको कितना सपोज कर ले रहे हैं, तो विद्यार्थियों ये आर है, क्या है ये आर हो जाता है। तो चलिए आगे की बातों पर थोड़ा सा नज़र डालते हैं विद्यार्थियों। तो जैसे अभी आपने देखा था कि वृत्त का जो चाप होता है, वृत्त का चाप वृत्त के केंद्र पर क्या करता है, कोण अंतरित करता है। चाप का मतलब क्या होता है, जैसे केंद्र केंद्र है, ऐसे जैसे आप गोला प्रकार से ऐसे करते हैं तो यही चाप तो होता है, यही चाप क्या करता है, केंद्र पर कोण अंतरित करता है। ठीक इसी तरीके से कोई भी गोलीय पृष्ठ है तो गोलीय पृष्ठ क्या करता है, पृष्ठ का क्षेत्रफल गोले के केंद्र पर क्या करता है, गोले के केंद्र पर जो कोण अंतरित करता है उसी को घन कोण कहते हैं, ठीक है ना। जैसे गोलीय एक पृष्ठ है, क्या है ये गोलीय पृष्ठ है, और इसी गोलीय पृष्ठ में एक क्षेत्रफल ये ले ले रहे हैं, और इस क्षेत्रफल के अंतर्गत जो यहाँ पर ये कोण अंतरित किया जा रहा है इसी कोण को हम लोग क्या कहेंगे विद्यार्थियों, घन कोण कहेंगे।
अब आपको बात क्लियर हुई। अब चलिए आगे बात कर लेते हैं आखिर घन कोण का मात्रक क्या होता है। जैसे आप जानते हैं कोण का मात्रक क्या होता है, रेडियन। वैसे घन कोण का मात्रक क्या होता है, स्टेरेडियन होता है। क्या होता है, स्टेरेडियन होता है। तो विद्यार्थियों यहाँ से आपको उम्मीद है ये बात आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो चलिए अब और आगे की बात क्लियर कर लेते हैं। अगर आगे की बातों को देखा जाए विद्यार्थियों इसमें, तो हम यहाँ पर क्या किए हुए हैं, मान ले रहे हैं कोई एक गोला है, गोले का केंद्र क्या है, ओ है। आप लोग देखिए गोले का केंद्र क्या है, ओ है, और इसकी त्रिज्या कितनी है, आर है। इस चित्र के अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं, ठीक है। और हम इसके पृष्ठ पर क्या कर ले रहे हैं, एक क्षेत्रफल अवयव डीए पर विचार करने चल रहे हैं, ठीक है। ये डीए है, एक छोटा सा अवयव लिए हैं इस पृष्ठ में डीए, और इसी डीए पर विद्यार्थियों अब हम विचार करेंगे। और ये डीए पर विचार क्या करते हैं कि जैसे क्या करें कि इस क्षेत्रफल अवयव की परिसीमा पर, यानी इसकी बाउंड्री पर क्या करें, इसकी बाउंड्री पर स्थित बिंदुओं को गोले के केंद्र ओ से मिलाएं। यहाँ पर जो यह, यहाँ पर जो क्षेत्रफल लिए हैं, अगर इस क्षेत्रफल को हम क्या करें, केंद्र से मिलाएं, तो केंद्र से मिलाने पर हम लोग क्या देखते हैं विद्यार्थियों कि यहाँ पर एक घन कोण बनता है, और वो घन कोण कितना अंतरित करता है, तो हमने लिखा है डी ओमेगा अंतरित करता है। तो और यहाँ पर देखें तो गोलीय क्षेत्रफल कितना है, डी ए, ठीक है। और आपको पता है गोलीय क्षेत्रफल डी ए जो है त्रिज्या के वर्ग के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। और आप लोगों ने पढ़ा है निष्पत्ति के बारे में, D A upon R square एक नियतांक होता है। विद्यार्थियों ये बातें आप लोग जानते हैं, ठीक है। जो डी ए होता है, आपको हमने बताया है कि जो डी ए यानी चूँकि गोलीय क्षेत्रफल जो होता है, गोलीय क्षेत्रफल त्रिज्या के वर्ग के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक है। त्रिज्या के वर्ग के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। यानी कि यहाँ पर जो D A upon R square आएगा वो क्या होगा, एक नियतांक हो जाएगा। क्या होगा, एक नियतांक होगा। यानी कि हम आपको बताना चाहते हैं कि ये जो डी ए होता है, ठीक है, डी ए अनुक्रमानुपाती होता है आर स्क्वायर के, ठीक है। इसका मतलब D A upon R square अगर आता है तो D A upon R square क्या हो जाएगा विद्यार्थियों, ये निष्पत्ति जो है एक नियतांक कहलाएगी। क्या है ये, एक नियतांक है। अब यहाँ केंद्र ओ पर कोण कितना अंतरित हो रहा है, तो डी ओमेगा अंतरित हो रहा है। इस तरीके से यहाँ से अगर फार्मूला देखा जाए तो फार्मूला हमारे सामने बन के आता है डी ओमेगा बराबर डी ए अपान कितना हो जाएगा, आर स्क्वायर. आपको ये बात क्लियर होनी चाहिए। ये, ये हम आपको बता रहे हैं डी ओमेगा बराबर। अब यहाँ से किसका फार्मूला है डी ओमेगा, यही है घन कोण का सूत्र। घन कोण का फार्मूला यहाँ से क्या है, डी ओमेगा बराबर होता है D A upon R square. विद्यार्थियों घन कोण का मात्रक क्या होता है, अगर बात किया जाए तो घन कोण का मात्रक होता है स्टेरेडियन। घन कोण का मात्रक क्या है, घन कोण का मात्रक स्टेरेडियन होता है।
उम्मीद है ये बातें आपको क्लियर हो रही होंगी। विद्यार्थियों, अगर इसके आगे हम और बात करें और भी बहुत महत्वपूर्ण बातें हैं, लेकिन इसके पहले हम लोग क्या करेंगे, जानना यही चाहेंगे कि ये गोलीय पृष्ठ है और इस गोलीय पृष्ठ में एक कोई क्षेत्रफल अवयव लिया गया है, इसके द्वारा केंद्र पर कोण अंतरित हो रहा है, इसकी दूरी आर है, क्षेत्रफल डी ए है और जो कोण अंतरित हो रहा है उसी को डी ओमेगा कहते हैं और डी ओमेगा बराबर फार्मूला क्या आया तो D A upon R square. ये घन घन कोण के संदर्भ में इतनी बातें हैं जिसे आपको क्या करना है, नोट करना है। अगर इतनी बात समझ गए हों विद्यार्थियों तो इसके आगे जो ज़रूरी बातें हैं हम लोग उस पर बात करते हैं, क्योंकि एग्जाम में वो भी टॉपिक क्या है, इंपॉर्टेंट रहती है। तो आप लोग घन कोण जान गए होंगे। घन कोण के बाद अब हम बात करने चल रहे हैं क्या होता है, वैद्युत फ्लक्स। चलिए वैद्युत फ्लक्स देख लेते हैं थोड़ा सा। जो भी टॉपिक ज़रूरी है उन सब पर चर्चा करते हुए तब आगे बढ़ेंगे। हम लोग पढ़ेंगे वैद्युत फ्लक्स। क्या पढ़ने चल रहे हैं, तो वैद्युत फ्लक्स पढ़ने चल रहे हैं। चलिए वैद्युत फ्लक्स पर भी चर्चा कर लेते हैं थोड़ा अच्छे से डिटेल में। वैद्युत फ्लक्स क्या होता है, आप लोगों ने पढ़ा है कि वैद्युत क्षेत्र को ही, किसी वैद्युत क्षेत्र को वैद्युत बल रेखाओं के द्वारा ही निरूपित किया जाता है। यानी वैद्युत फ्लक्स जो होता है विद्यार्थियों, ये वैद्युत क्षेत्र का अपना एक गुण होता है। हाई स्कूल में है ये थोड़ा सा, तो आप लोग याद रखिएगा जो वैद्युत फ्लक्स होता है, वैद्युत फ्लक्स वैद्युत क्षेत्र का क्या होता है, गुण होता है। यानी कि वैद्युत क्षेत्र से ही वैद्युत फ्लक्स बना है और ये सारी चीज़ें आवेश से बनी हुई है, ये भी क्लियर करना है आपको। तो आप याद रखिएगा जो वैद्युत फ्लक्स है ये वैद्युत क्षेत्र का अपना एक गुण होता है। और हम जानते हैं कि वैद्युत क्षेत्र जो होता है, जो है किसी वैद्युत क्षेत्र को वैद्युत बल रेखाओं के द्वारा ही निरूपित किया जाता है। किसके द्वारा निरूपित किया जाता है? वैद्युत बल रेखाओं के द्वारा निरूपित किया जाता है। और जहाँ पर वैद्युत बल रेखाएं पास पास होंगी, वैद्युत क्षेत्र क्या हो जाएगा वहाँ पर, उतना ही प्रबल हो जाएगा। जहाँ पर याद रखिएगा वैद्युत बल रेखाएं दूर दूर हो जाएंगी, वहाँ वैद्युत क्षेत्र कैसा हो जाएगा, वहाँ पर प्रबल नहीं होगा, बल्कि क्या हो जाएगा, निर्बल हो जाएगा, अर्थात क्षीण हो जाएगा, या फिर आप कह सकते हैं कि कमज़ोर हो जाएगा। स्टूडेंट्स, हम आपको सिर्फ इतना बताना चाह रहे हैं कि वैद्युत बल रेखाएं अगर पास पास होंगी तो याद रखिएगा वैद्युत क्षेत्र प्रबल होगा, और वैद्युत बल रेखाएं अगर दूर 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 हो जाएंगी तो वैद्युत जो बल है वो कैसा हो जाएगा, निर्बल हो जाएगा। वैद्युत क्षेत्र कैसा हो जाएगा, निर्बल हो जाएगा। जैसे हम ऐसे कहें, जैसे ऐसे ऐसे वैद्युत बल रेखा को बना दें इस तरीके से, देखिए ऐसे, जैसे हम ऐसे बना रहे हैं तो वैद्युत बल रेखा पास पास तो यहीं पर है, तो जहाँ पर वैद्युत बल रेखा पास पास है यहाँ पर क्या होगा, वैद्युत क्षेत्र प्रबल हो जाएगा। और जहाँ वैद्युत बल रेखाएँ क्या हैं, दूर दूर हैं, वैद्युत बल रेखाएँ अगर दूर दूर रहेंगी तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि वैद्युत क्षेत्र प्रबल ना हो करके निर्बल हो जाएगा। उम्मीद है ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। विद्यार्थियों, वैद्युत क्षेत्र में स्थित, वैद्युत क्षेत्र में स्थित किसी काल्पनिक पृष्ठ पर, कहाँ की बात कर रहा हूँ, काल्पनिक पृष्ठ की बात कर रहा हूँ कि वैद्युत क्षेत्र है, मान लीजिए यही कमरे में वैद्युत क्षेत्र है और वैद्युत क्षेत्र के साथ साथ यहाँ पर कोई एक काल्पनिक पृष्ठ है। कैसा पृष्ठ है, काल्पनिक पृष्ठ है। इसी वैद्युत क्षेत्र के अंतर्गत कोई एक काल्पनिक पृष्ठ मान लेते हैं और काल्पनिक पृष्ठ पर जो वैद्युत फ्लक्स होगा उस पृष्ठ में से होकर गुजरने वाली वैद्युत बल रेखा की वो क्या हो जाएगी, माप हो जाएगी। कहने का आशय क्या है विद्यार्थियों, कहने का आशय ये है कि जैसे एक कमरा है, इस कमरे में काल्पनिक पृष्ठ मान लेते हैं और उस काल्पनिक पृष्ठ से जो वैद्युत बल रेखाएँ वैद्युत बल रेखाएँ गुजरती हैं उस पृष्ठ से गुजरने वाली वैद्युत बल रेखाओं की संख्या की वो क्या है, माप है। कौन, वैद्युत बल, वैद्युत फ्लक्स। वैद्युत फ्लक्स कितना ज़्यादा है ये डिपेंड करेगा किसके, वैद्युत बल रेखाओं पर। जितना ज़्यादा वैद्युत बल रेखा होगा उतना ज़्यादा क्या हो जाएगा, वैद्युत फ्लक्स होगा। कहने का मतलब ये है कि वैद्युत फ्लक्स की, वैद्युत फ्लक्स अस्तित्व में तब है जब क्या है, वैद्युत बल रेखाएं हैं। अगर आपको मापना है वैद्युत फ्लक्स तो वैद्युत फ्लक्स मापने के लिए आप क्या करेंगे कि कोई यहाँ पर वैद्युत क्षेत्र है एक जैसा और इसी में कोई एक पृष्ठ, काल्पनिक पृष्ठ मान लें और उस पृष्ठ से जितना ज़्यादा वैद्युत बल रेखाएं गुजर रही हैं वही क्या कहलाएगा, वही कहलाएगा आपका वैद्युत फ्लक्स। कैसे, हम आपको थोड़ी देर में बताते हैं। इधर देखिए चित्र के माध्यम से, जैसे हम लोग सपोज कर लेते हैं कि ये क्या है, कोई एक पृष्ठ है। क्या है, अपने से मान लेते हैं कोई एक पृष्ठ। अब इसमें से क्या होगा कि बल रेखाएं ऐसे गुजरेंगी। क्या हो रही विद्यार्थियों, बल रेखाएं ऐसे गुजर रही हैं। आपको इतनी बातें क्लियर हो रही होंगी, ठीक है। अब आप चाहें तो इसको ऐसे ऐसे भी कर सकते हैं, थोड़ा सा डैश डैश। ये जो बना हुआ है ये एक पृष्ठ है और इस पृष्ठ में से विद्यार्थियों क्या गुजर रहा है, तो इस पृष्ठ में से वैद्युत बल रेखाएं गुजर रही हैं। अब आप हमको ये बताइए, ये जो वैद्युत बल रेखाएं गुजर रही हैं इनकी संख्या की माप क्या बताएगी? इनकी जो संख्या की माप होगी विद्यार्थियों, इनकी संख्या की माप ही बताएगी कि इसमें वैद्युत क्षेत्र कैसा है या वैद्युत फ्लक्स कैसा है, ठीक है। तो काल्पनिक पृष्ठ पर अगर आपको पता करना है वैद्युत फ्लक्स, तो पता होना चाहिए क्या आपको वैद्युत बल रेखाओं की संख्या, वैद्युत बल रेखाओं की संख्या की माप है कौन, वैद्युत फ्लक्स।
वैद्युत फ्लक्स क्या है? वैद्युत बल रेखाओं की संख्या की माप है। यानी वैद्युत फ्लक्स हम क्यों पढ़ते हैं? ताकि हम पता कर सकें कि वैद्युत बल रेखाओं की संख्या कितनी है, उसको मेजर कर सके, उसको माप सके, इसीलिए इसको पढ़ा जाता है। ठीक है विद्यार्थियों, और आपको बता दें कि स्केलर गुणन के रूप में इसको दिखाया जाता है, यानी ई वेक्टर और डी ए वेक्टर के रूप में, ऐसे E vector dot D A vector, यानी कि ये स्केलर गुणन है। कैसा है? स्केलर गुणन है। स्केलर गुणन का मतलब क्या है विद्यार्थियों? कि ये सदिश राशि नहीं है, वैद्युत फ्लक्स क्या है? एक अदिश राशि है। जैसे कार्य के बारे में पढ़ते हैं, आपके कार्य क्या है? डब्लू अर्थात कार्य और विस्थापन, इन्हीं दोनों का अदिश गुणन कार्य कहलाता है। वैसे यहाँ पर है ई यानी वैद्युत क्षेत्र है, क्या है? वैद्युत क्षेत्र है, और डी ए क्या है? क्षेत्रफल है। इन्हीं दोनों का अदिश गुणन क्या कहलाएगा विद्यार्थियों? तो इन्हीं दोनों का अदिश गुणन है वैद्युत फ्लक्स। क्या कहलाता है? वैद्युत फ्लक्स। तो स्केलर गुणन E vector dot D A vector अवयव से होकर जाने वाला वैद्युत फ्लक्स कहलाता है। क्या कहलाता है? वैद्युत फ्लक्स कहलाता है। अब ये तो हो गई सामान्य सी बातें। अगर हम संपूर्ण पृष्ठ से होकर जाने वाले वैद्युत फ्लक्स की बात करें तो उसके लिए फार्मूला यह होता तो यही है, लेकिन लिख लेते हैं ऐसे कि फाई ई, ऐसे लिख देते हैं, phi E equal surface integral. क्या लिख देते हैं? सरफेस इंटीग्रल, यानी कि संपूर्ण पृष्ठ की बात करते हैं। तब आप लोग पढ़ेंगे आगे चल करके समाकलन, एक टॉपिक समाकलन में ये बात पढ़ते हैं, तो याद रखिएगा वैद्युत फ्लक्स का फार्मूला क्या होता है? Phi E equal surface integral E vector dot D A vector. ये है आपका क्या? वैद्युत फ्लक्स। उम्मीद है इतनी बातें आपको क्लियर हो रही होंगी। देखिए अभी तो हम चल रहे हैं साधारण से टॉपिक पर, आगे चल करके आपको जो इसमें निगमन है, जो आपके एग्जाम में आने वाले हैं, वो निगमन भी पूरे करवाएंगे और एकदम आसान भाषा में कराएंगे, आपको कहीं भी कोई समस्या नहीं होगी। ठीक है, जैसे पढ़ना है जैसे लिखना है एकदम वैसे बताते हुए आपको चल रहे हैं, और ऐसे ही पढ़ेंगे तभी आपको क्या होगा, बोर्ड एग्जाम में नंबर भी मिलेगा, नहीं तो नंबर मिलना मुश्किल हो जाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो।